अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से chinese chicken sticks. बहुत ही मज़ेदार झटपट घर पर आसानी से बनते हैं हाजिर मसालों से। तो चलिए शुरू करते हैं साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चिकन के स्टिक्स बनाते हैं आज के। चलिए ये बढ़िया से लजीज चाइनीज़ चिकन स्टिक्स के लिए मैंने 250 ग्राम चिकन बोनलेस के मैंने मीडियम पीसेस किए, उसे बॉईल कर लिया। कुछ नहीं, नमक डाला, पानी डाला और दो छोटे चाय के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर बॉईल कर लिया। जब चिकन गल गई तो चूल्हा फास्ट आंच करके इसे पूरी तरीके से सुखा लिया और अब जब ठंडे हो गए तो इसे इस तरीके से श्रेड कर लीजिए और एक Pateeli में डाल दीजिए या पातर में डाल दीजिए। चार मीडियम साइज़ के आलूओं को बॉईल करके डाल दीजिए। पहले तो रफली हाथों की मदद से थोड़ा सा मैश कर लीजिए ऐसे। मैंने थोड़े वेजिटेबल्स लिए हैं, आप आपके हिसाब से क्वांटिटी और वेजिटेबल्स ले सकते हैं। तीनों टाइप की शिमला मिर्च मैंने बारीक काट के रखी है और पत्ता गोभी भी है। मैंने लमसम काटी है बट तभी मैं आपको मेजरमेंट्स बता देती हूँ मैंने क्या लिया है, कितना मेजरमेंट लिया है। वन फोर्थ कप ग्रीन वाली शिमला मिर्च, वन फोर्थ कप रेड वाली और वन फोर्थ कप येलो वाली शिमला मिर्च, तीनों बारीक कटी हुई डाली है मैंने। और आधा कप मैंने बारीक कटा हुआ कैबेज डाला है। पत्ता गोभी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, क्रंची क्रंची, तो पत्ता गोभी ज़रूर डालिएगा। बारीक कटी हुई kothmir डाल दीजिए, या मैंने एक हरी मिर्ची को बारीक काट कर डाला है, आप दो तीन हरी मिर्चियाँ डाल सकते हैं। चुटकी भर नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिए। वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर। अब डाल दीजिए एक छोटे चाय का चम्मच विनेगर, एक छोटे चाय का चम्मच सोया सॉस और एक छोटे चाय का चम्मच रेड चिली सॉस, दो या ढाई छोटे चाय के चम्मच शेजवान चटनी मैंने रेडीमेड डाली है इस बार, आप घर की भी डाल सकते हैं और कम या ज़्यादा आप डाल सकते हैं। एक छोटे चाय का चम्मच टमाटर सॉस और बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। मैंने यहाँ चार आलू डाले हैं। अगर आपको चिकन का फ्लेवर ज़्यादा चाहिए तो आप दो आलू डालिए, चाहे तीन आलू डालिए, बट मैंने चार आलू डाले हैं। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आपको कुछ एडजस्ट करने जैसा लगे तो कर लीजिएगा। मुझे थोड़ा सा बैलेंस कम लगा मिठास का तो मैंने एक छोटा चाय का चम्मच टमाटर सॉस डाला है। मिक्स कर लीजिए। अब आपको यहाँ मैनेजेबल लग रहा है तो आप मैनेज कर सकते हैं तो आगे प्रोसीड कीजिए, नहीं तो एक घंटा फ्रिज में रख दीजिए। मैंने एक घंटा फ्रिज में रखा था। ये आप देख सकते हैं कांडियाँ हैं, वुडन स्टिक्स हैं। मैंने इन्हें ना पंद्रह मिनट के लिए है ना पानी में भिगा के रखा था, फिर पंद्रह मिनट पलट कर फिर से पानी में भिगा के रखा क्योंकि ग्लास के अंदर डाला हुआ है ना। अब जब अच्छे भीग गए तो मैंने इसे पोंछ कर अब मैंने यहाँ लिया है। क्यों किया ऐसा? क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना, ये जल जाते हैं जब आप फ्राई करते हैं, तो ऐसा करने से पानी में रखने से जलेंगे नहीं।
सबसे पहले तेल से हाथों को ग्रीस कीजिए और एक मीडियम पोर्शन ले लीजिए हमारे मिक्सचर का। इस तरीके से लंबा करते जाएं हमारे ये जो मिक्सचर को और कबाब का शेप दें। और अब मैं यहाँ दो कांडियाँ डाल रही हूँ क्योंकि पतली है, आप एक भी डाल सकते हैं। फिर इन्हें डालकर थोड़ा लंबा करके फैला दीजिए, एजेस पे बराबर से ज़रा फैलाइएगा, ये देखिए इस तरीके से, और इन्हें साइड पर रखते जाएं। अच्छा, मेरे जो आलू है ना वो बहुत ही शैतान आलू थे इस बार। मेरा मतलब है, मैं मस्ती कर रही हूँ, मेरा मतलब है मेरे जो आलू थे ना इस बार के, वो थोड़े से नए आलू थे। नए आलू में ना थोड़ा स्टार्च ज़्यादा होता है तो थोड़े स्टिकी स्टिकी से हो जाते हैं। I am sure आपके साथ ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आए तो आप आधे घंटे के लिए फ्रिज में और ज़्यादा रहने दीजिएगा। चलिए इसी तरीके से सारे बना लीजिए हमारे कबाब स्टिक्स। अच्छा, अब यहाँ पर ये है कि आपके ये जो मैनेजेबल है स्टिक्स, तो आप यहीं से ही अंडे के अंदर डालकर अच्छे से डिप करके चारों ओर से, फिर ब्रेड क्रम्स में करके चारों ओर से वेल कोट करके फिर फ्रिज में आधे एक घंटे के लिए रहने दीजिएगा सेट होने के लिए। एक घंटा इनफैक्ट रहने दीजिएगा, अच्छे सेट हो जाए उसके बाद फ्राई कीजिएगा, या फिर दो चार घंटे के बाद फ्राई कीजिएगा, लेकिन अंदर फ्रिज में ही रखिएगा। अब मेरे प्रॉब्लम ये थे कि मैनेजेबल <laughs> जैसे आप देख सकते हैं नहीं है, और आ, मेरे आलू बड़े <laughs> करारे थे, बहुत ज़्यादा परेशान कर चुके थे बाय दिस टाइम. तो मैंने क्या किया था, स्टार्ट में ये ब्रेड क्रम्स लगाने से पहले भी मैंने आधा घंटा फ्रिज में रखकर देखा, लेकिन तब भी मैनेजेबल नहीं थे। तो मैंने क्विकली एक आइडिया लगाया कि सबसे पहले मैंने ब्रेड क्रम्स में इन्हें चारों ओर से वेल कोट कर लिया, और ब्रेड क्रम्स में वेल कोट करने के बाद मैंने एक घंटा या आधा घंटा समथिंग फ्रिज में रख दिया, तो वो अच्छे थोड़े से मैनेजेबल हो गए ब्रेड क्रम्स के वजह से। जब मैनेजेबल हो गए तो अब मैंने एक थाली के अंदर एक अंडा फोड़ कर डाल दिया। आप चाहें तो दो अंडे ले सकते हैं। मेरे पास प्रीवियसली अभी मैंने चिकन सीख कबाब चीज़ी वाले बनाए हैं, उसका अंडा बचा था, मैंने वो ले लिया। एक टेबल स्पून दूध डाला और थोड़ा सा नमक डालकर इसे फेंट कर साइड पर रख दीजिए। अब हमारी ये जो स्टिक है वो लीजिए, इसके अंदर बहुत अच्छे से वेल कोट कीजिए। ये देखिए ऐसे और चारों ओर से लगाइए सो दैट हमारा अंडा चारों ओर पे फैले, क्योंकि फिर बहुत बड़ी बड़ी स्टिक्स है ना, तो वो पूरे इसमें वेल कोट भी होनी चाहिए। उसके बाद हमारी ये जो ब्रेड क्रम्स हैं इनमें डाल दीजिए और बहुत अच्छे से कोट कीजिए। स्पेशली है ना नीचे का जो साइड है जहाँ स्टिक पकड़ते हैं, फिर से मैं थोड़ा सा वहाँ अंडा लगाती हूँ और थोड़ा सा फिर से ब्रेड क्रम्स लगा के उन्हें अच्छे से सील कीजिए। तो ये बन गए हमारा एक चाइनीज़ चिकन स्टिक। इसे मैं साइड पर रख देती हूँ। इसी तरीके से सारे बना लीजिए। डेफिनेटली आप इन्हें स्टोर रखकर फ्रीज करके खा सकते हैं। आप क्या कीजिए, इन्हें जब आप ये स्टिक बना लें, ये वाली, जब आप ये पूरा प्रोसीजर कर लें तो आप इन्हें फ्रीज़र के अंदर थोड़ा स्पेस कर करके साइड साइड पर इन्हें रख दीजिए प्लेट के ऊपर और अच्छे आधे एक घंटे रहने दीजिए। एक घंटे में अच्छे कड़क हो जाएंगे तो एयर टाइट कंटेनर के अंदर डाल दीजिए और फ्रीज़र के अंदर रख दीजिए। जब मर्जी चाहे थॉ करें और खाएं। तकरीबन आप एक हफ्ते तक रखकर इसे खा सकते हैं, एक हफ्ते से ज़्यादा ही खा सकते हैं, बट मैं आपको एडवाइस करूंगी एक हफ्ते तक ही रखिए और फिर खा लीजिएगा। चलिए मैंने सारे वेल कोट कर लिए हैं और आप देख सकते हैं ढाई सौ ग्राम चिकन के अंदर माशाल्लाह नौ स्टिक्स बन गए हैं, कितने बरकती है माशाल्लाह। अब फिर से आप इसे सेट होने के लिए एक घंटे के लिए फ्रिज के अंदर रखें और उसके बाद फ्राइंग शुरू करें। हाँ, एक घंटा हो गया तो यहाँ पर मैंने चूल्हा फास्ट आंच पर चालू करके तेल को अच्छा गर्म कर लिया। जब अच्छा गर्म हो जाए,
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारी ये जो chicken sticks हैं, ये जो चाइनीज़ चिकन स्टिक्स, इन्हें डाल दीजिए। मैं एक एक दो दो करके फ्राई कर रही हूँ क्योंकि जैसे मैंने कहा मेरा थोड़ा जो आलू थे वो बड़े बदमाश थे आज के इस बार ये, तो मैंने एक एक दो दो स्टिक्स ही डाली है। आप चाहें तो तीन चार एट ए टाइम डाल सकते हैं। अब इन्हें फास्ट आंच पर फ्राई कीजिए, तब तक फ्राई कीजिए जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। जब लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर, मैं टिश्यू पेपर के ऊपर रखती नहीं हूँ यूजुअली, मैं छन्नी के ऊपर रख देती हूँ तो उसका जो भी तेल है वो नितर जाएगा। इसी तरीके से सारे बैचेस में फ्राई कर लीजिए। ये बन गए हमारे चीज़ी चिकन स्टिक्स। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही मज़ेदार बनते हैं और बहुत ही डिलीशियस होते हैं। आखिरकार मेरे भी बन <laughs> गए। अच्छा, अ, आप चाहें तो इसे हरी चटनी के साथ सर्व कीजिए। वैसे हरी चटनी का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। मैं यहाँ टमाटर सॉस और मैंने यहाँ पर है ना एक मायो सॉस बनाया था फ्लेवर्ड वाला, उसके साथ सर्व कर रही हूँ। अच्छा, यहाँ पर ये वाली रेसिपी में स्पाइस अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा। अगर आपके आलू भी बड़े शरारती हों जैसे मेरे आलू निकले हैं <laughs> तो जैसा मैंने किया है स्टेप वाइज, हर स्टेप पर मैंने आधे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था क्योंकि मेरे पास समय था तो मैं वो कर पाई। तो आलू आप अगर, या फिर आपके आलू बहुत ज़्यादा ओवर बॉइल्ड हो जाते हैं और बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं, तब भी आप मैंने जैसे स्टेप्स किए थे आप वैसे ही कीजिए तो मैनेजेबल हो जाएंगे, फ़िक्र मत कीजिएगा। चलिए मैं आपको एक खाकर भी दिखा देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरे बाप रे, माशाअल्लाह क्या डिलीशियस है। हम्म, बहुत ही टेस्टी है, मतलब माइंड ब्लोइंग है। बहुत ही मज़ा आया खाकर भी और बनाकर भी मुझे तो। इसी तरीके से बहुत सारी रमज़ान की स्पेशल रेसिपीज़ मैंने मेरे चैनल पर अपलोड की है, लिंक सारे डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।